दोस्तों, जो हमने last movie Spiderman No Way Home देखी तो उसके बाद जो है ज़िंदगी में कुछ रह नहीं गया था करने को। एक अपना सपना कहें या एक फैंटेसी कहें जो कि पूरी हो गई थी हमें स्पाइडरमैन नो वे होम में तीन स्पाइडरमैन को देखकर। तो हम सोच रहे थे कि आगे क्या किया जाए, तो उसी सोच में या उसी के सर्चिंग में या उसी को ढूंढते ढूंढते हमने एक एनिमे ढूंढा जिसका नाम है Assassination Classroom. जी हाँ दोस्तों, आज हम इसी की बात करने वाले हैं कि Assassination Classroom जो कि एक एनिमे है, जापानीज़ एनिमे है। तो आज हम उसी की बात करेंगे कि एनिमे कैसा है, कैसा लगेगा, आपको देखना चाहिए या देखना नहीं चाहिए, या किन लोगों को उनमें देखना चाहिए, या किस क्या विज़न लेकर के आपको ये एनिमे देखना चाहिए, और अगर आपने देख लिया है तो क्या, तो उसी के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं एनिमे की। तो दोस्तों एनिमे जो है एक बहुत ही एक अलग और एक यूनिक कॉन्सेप्ट को लेकर के हमारे सामने आता है, जो कि मेरे लिए एक बहुत ज़्यादा वियर्ड था, और एनिमे तो होती वियर्ड है, ये एनिमे की बात होती है। तो अगर बात करूँ मैं इसकी, तो इसमें बहुत ही ऐसी चीज़ें थी जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड थी। इसमें सीनरियो बता देता हूँ मैं आपको, स्पॉइलर नहीं कहेंगे उसको कि वो आपको पहले दो या दूसरे एपिसोड में पता चल जाएगा। वो ये है कि इसमें क्या हो रहा है कि एक एलियन है जिसने कि चांद को तबाह कर दिया और अब वो आ गया है धरती पे, धरती को तबाह करने। तो वो फिर अपनी एक शर्त रखता है कि मैं एक क्लास को पढ़ाना चाहता हूँ, मैं टीचर बनना चाहता हूँ, स्टूडेंट्स को पढ़ाना चाहता हूँ, और अगर उन स्टूडेंट्स ने मुझे मार दिया एक साल के अंदर अंदर तो मैं धरती को नहीं तबाह करूँगा, लेकिन अगर वो नहीं मार पाए तो मैं एक साल बाद जो है वो धरती को ख़त्म कर दूँगा। ये मतलब बेसिक प्लॉट रहता है इस स्टोरी का, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ी और बहुत ज़्यादा वियर्ड है। आप भी सोचोगे कि यार ऐसा ऐसा कैसा हो सकता है, ऐसी कोई स्टोरी हो ही कैसे सकती है, और कोई ऐसा सोच ही कैसे सकता है। लेकिन एनिमे है तो हो रहा है और आप देखेंगे भी। और क्योंकि क्योंकि जितना आपने सुना है, इतना सुनने के बाद तो मेरी एक्साइटमेंट खुद इतनी ज़्यादा बढ़ गई थी। तो सोचिए अगर आपकी भी बढ़ गई है तो आपको भी ज़रूर देखना चाहिए। और मैं बात करूँ एनिमे की, तो एनिमे दोस्तों एक बहुत ही एक लाइट एनिमे है, तो ज़्यादा आप पे हावी नहीं होता, ज़्यादा आपको सैड फील नहीं कराता, इतना ज़्यादा आपको खुश फील नहीं कराता। एक बहुत ही लाइट वेट एनिमे है और एक अपने ट्यून में चलता रहता है और आप बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते हो एनिमे के बीच में। और स्टोरी में आपको दिखाया जाता है कैसे एक टीचर और एक स्टूडेंट के बीच का इंटरेक्शन होता है, कैसे एक बेस्ट टीचर, अगर टीचर एक बहुत ज़्यादा अच्छा टीचर हो, वो स्टूडेंट्स की लाइफ किस तरीके से चेंज कर सकता है, ये एनिमे हमें दिखाता है। और किस तरह से वो एक स्टूडेंट को एक्सपीरियंस करता है और फिर उसके हिसाब से या उसकी जो स्किल्स हैं, उसकी खूबियाँ हैं या उसकी जो खामियाँ हैं, उनके हिसाब से कैसे उसको लाइफ में ग्रो करने में मदद करता है। तो और ये स्टूडेंट और टीचर के बीच का रिश्ता हमें बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लोर करके दिखाया जाता है इस एनिमे में, ना कि सिर्फ स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, मगर अगर या फिर अगर आप कोई टीचर हैं, आप किसी स्कूल में या कोई टीचर हैं, आप कहीं पर टीचर हैं, तो ये तब भी आपके लिए बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेंगी, क्योंकि एक टीचर को भी एक रिप्रेजेंट करता है कि, कि, कि टीचर जो है वो किसी भी इंसान की वैल्यू में क्या इंसान की ज़िंदगी में क्या वैल्यू रखता है और क्या क्या उसे चीज़ें देखने को मिलती हैं, एक टीचर से क्या एक स्टूडेंट एक्सपेक्ट करता है और कैसे एक टीचर एक स्टूडेंट की ज़िंदगी को बदल सकता है। इस तरह की चीज़ें हमें इस एनिमे में एक्सपीरियंस करने को मिलती हैं। और एनिमे में एंटरटेनमेंट आप लगातार बहुत ही ज़्यादा एंटरटेनमेंट है और बहुत ही अच्छे जो है कॉमेडी बहुत अच्छी दिखाई गई है एनिमे में। एनिमे की क्वालिटी आपको देखते ही पता चल जाएगा कितनी अच्छी एनिमे क्वालिटी है और बहुत ही अच्छा एनिमे है, यही बात थी। और अगर आप स्टूडेंट या टीचर में से कोई हैं तो you should watch this anime, because ये आप ही के लिए बनाया गया है एनिमे। अगर आप स्टूडेंट या टीचर्स में, क्योंकि शायद आप कोई स्टूडेंट भी हो सकते हो या फिर आप टीचर भी हो सकते हो। तो दोस्तों ये तो एनिमे जो है वो एक आर्ट होती है और आर्ट को आर्ट को एंटरटेन समझने के लिए, आर्ट से एंटरटेन होने के लिए ये एज आपकी कोई मैटर नहीं करती। अगर आपको लर्निंग किसी चीज़ से मिल रही है तो आपको लर्निंग लेनी चाहिए और इसमें बहुत ही अच्छी लर्निंग है किसी स्टूडेंट के लिए भी और किसी टीचर के लिए भी। और इसको तो आपको पता चले गया कि Assassination Classroom जैसा कि इस एनिमे का नाम है, उसी के हिसाब से मतलब सभी जो स्टूडेंट हैं, शर्त होती है उनकी कि अगर इन स्टूडेंट्स ने मुझे मार दिया तो शायद मैं धरती को तबाह नहीं करूँगा। और इस उसी के लिए ये सब स्टूडेंट जो हैं वो जद्दोजहद में लगे रहते हैं कि कैसे हम टीचर को मार सकते हैं, लेकिन टीचर जो कि एक एलियन है उसको वो बहुत ही स्पीडली मूव करता है, मैक ट्वेंटी की स्पीड से वो मूव करता है और उसमें बहुत सारी ऐसी स्किल होती है कि मतलब ह्यूमन जो है वो कैपेबल नहीं होता उसको मारने के लिए। और कैसे जो स्टूडेंट्स हैं वो लर्न करते हैं, कैसे उनका सफ़र रहता है उसको जानने के लिए, कैसे उनकी पूरी जर्नी रहती है, क्या क्या उसे सीखते हैं वो, तो यही हमें एनिमे दिखाता है। बहुत ही अच्छा एनिमे है, आप देखेंगे तो आप काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करेंगे। मैं अपनी पर्सनल बात करूँ तो मैंने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। और नेगेटिव पॉइंट की बात करूँ तो दोस्तों बहुत कम है। अगर और आपको अगर एंटरटेन होने के पर्पज़ से ही देखना है तो ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जो मैं इसके बारे में नेगेटिवली कह सकूँ कि यार इसमें ये है या वो है, ऐसी कोई बात नहीं है। इस एनिमे के बारे में आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। और जैसे जैसे स्टोरी आगे बढ़ेगी और कैरेक्टर कैरेक्टर्स की जो है वो बैक लाइफ आपको एक्सप्लोर होनी शुरू होगी तब, और जब आपको जो एनिमे की ख़ास बात होती है जब वो आपको एक विलन के जूतों में लाकर एक खड़ा कर देता है कि अब आप बताएं कि आप क्या करते इस सिचुएशन में, वो जब पॉइंट आएगा तो आप वो तो फिर आप ही जानेंगे आप कैसे उसको एंजॉय करेंगे उस मोमेंट को। और यही इस एनिमे के बारे में था। और तो आपको ज़रूर देखना चाहिए, मेरी फुली रिकमेंडेशन है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो Assassination Classroom आपको ज़रूर देखना चाहिए। और भी इसमें बहुत सारी बातें हैं, आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। मैंने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया है। और मिलते हैं फिर आपसे किसी और एनिमे के सजेशन लेकर के, किसी और एनिमे के बारे में बात करेंगे आपसे।